Hello and hi my dear aspirants, मैं हूं नाजिया। हम पढ़ रहे हैं English Grammar और ये है हमारा एडजेक्टिव से पार्ट थर्ड। शुरू करते हैं हम हमारी आज की क्लास। हमने एडजेक्टिव के काइंड्स पढ़ लिए थे और हमने डिग्री ऑफ कंपैरिजन पढ़ लिए थे। कुछ और इम्पॉर्टेंट चीज़ें जो हमको Adjectives में याद रखनी है हम इस क्लास में पढ़ेंगे। तो ये है हमारे चैनल के कुछ इम्पॉर्टेंट लिंक्स, इनके थ्रू आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं और अपडेटेड रह सकते हैं। और आपको इम्पॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं कि अब आप अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे विजिट करके किसी भी पेड कोर्सेज पे आप पा सकते हैं टेन परसेंट का डिस्काउंट। आपको रेफरल कोड जो यूज़ करना है वह है AJAY.SAHU। स्क्रीन पे आप देख सकते हैं। यह रेफरल कोड आप यूज़ करके किसी भी कोर्स पे आप पा सकते हैं टेन परसेंट का डिस्काउंट। शुरू करते हैं हमारी आज की क्लास। अब हमने पढ़ा था लिटिल के बारे में पढ़ा था, फ्यू के बारे में पढ़ा था। ये दोनों ही वर्ड का मतलब होता है थोड़ा या फिर कुछ, बट हमने दोनों को अलग-अलग कैटेगरीज में पढ़ा था। लिटिल हमने पढ़ा था क्वांटिटी वाले कैटेगरी में और फ्यू हमने पढ़ा था न्यूमरल वाले कैटेगरी में, इनडेफिनेट वाले कैटेगरी में। तो लिटिल मतलब क्वांटिटी से रिलेटेड है, क्वांटी वैसे तो दोनों ही क्वांटिफायर हैं, क्वांटिफाई करते हैं कुछ ना कुछ चीज़ों को, बट और दोनों का मीनिंग भी सेम है। लिटिल मतलब भी थोड़ा या कुछ होता है, फ्यू मतलब भी सेम होता है, बट हम अलग-अलग चीज़ों के लिए यूज़ करते हैं। ये हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है। तो लिटिल में भी तीन यूसेज हैं आप बोल सकते हैं, लिटिल और फिर दो और यूसेज जिसमें हम आर्टिकल का यूज़ करते हैं। एक में हम आर्टिकल लगाते हैं अ, अ लिटिल, और एक में हम लगाते हैं द, द लिटिल। उसी तरह से हम फ्यू में, में भी लगाते हैं फ्यू, अ फ्यू और द फ्यू। तो हमने पहले यहाँ पे लिया हुआ है लिटिल का केस, लिटिल का तीनों केसेस हमने यहाँ पे लिया हुआ है, एग्जाम्पल की हेल्प से हम समझते हैं। तो सबसे पहले जैसे मैंने यहाँ पे लिटिल के दो एग्जाम्पल्स लिए हुए हैं, आप यहाँ पे एग्जाम्पल देखें आपको समझ में आएगा। जैसे मैंने पहला एग्जाम्पल यहाँ पे लिया हुआ है, he has little hope of recovery. Second भी आप देखिए, ही हैज़ लिटिल मनी। तो लिटिल का मतलब तो है थोड़ा या फिर कुछ, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि जब हम सिर्फ लिटिल यूज़ करते हैं विदाउट एनी आर्टिकल, तो वहाँ पे जो मीनिंग होता है वो थोड़ा सा नेगेटिव होता है, बिकॉज वहाँ पे जो चीज़ें होती है वो इस तरह से होती है कि लिटिल तो है, थोड़ा सा तो है, इट इज़ नॉट मच, पर वह ऑलमोस्ट नथिंग है, मतलब ना के बराबर बराबर है, या फिर हम इंग्लिश में क्या कह सकते हैं कि हार्डली एनी। जैसे कि यहाँ पे जो लिखा हुआ है ना, he has little hope of recovery, मतलब उसके ठीक होने के कुछ चांसेस है, मतलब कुछ ही चांसेस है, ज़्यादा चांसेस ये है कि वह अब ठीक नहीं हो पाएगा, रिकवर नहीं कर पाएगा अपने हेल्थ को, ठीक है। ही हैज़ लिटिल मनी, ना के बराबर उसके पास मनी है, ना के बराबर उसके पास पैसे हैं।
तो जो बहुत ही थोड़ा होता है, बहुत ही कम अमाउंट में जो चीज़ें होती हैं उसको हम लिटिल के अंदर रखेंगे। तो अगर कहीं पे सिर्फ लिटिल यूज़ हो रहा है तो आप उसे लगभग नेगेटिव सेंस में समझेंगे या फिर हार्डली यानी समझेंगे, या फिर कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट नथिंग है वो। ठीक है, तो आई होप आपको ये आ, समझ में आया होगा। उसके बाद हम जब आर्टिकल लगाते हैं तो आर्टिकल दो तरह से लगा सकते हैं, एक में अ लगा सकते हैं, द लगा सकते हैं, और दोनों ही जब लगाएंगे तो मीनिंग बिल्कुल अलग-अलग निकल कर आता है। तो यहाँ पे देखते हैं कि जब आ लगाते हैं तब क्या डिफरेंस आता है। तो आपको इस तरह से याद रखना है कि जब आप आ लगाएंगे तो आपने लिटिल में पढ़ा कि ऑलमोस्ट नथिंग, ना के बराबर, ओके, या फिर नेगेटिव सेंस में जा रहा है। बट जब हम अ लिटिल यूज़ करेंगे तो थोड़ा सा पॉजिटिव सेंस में आएगा, मतलब एक स्मॉल अमाउंट मान सकते हैं हम। मतलब या तो फिर हम ये कह सकते हैं कि अ लिटिल को हम क्या कह सकते हैं, सम कह सकते हैं, सम वर्ड यूज़ कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है he has a little hope of recovery. अब हम इस वाले सेंटेंस से कंपेयर करेंगे तो वहाँ पे बहुत ही कम चांसेस थे, नेगेटिव सेंस में था, बट यहाँ पे कुछ पॉजिटिव चांसेस हैं। यहाँ पे कह सकते हैं कि थोड़ा सा होप है रिकवरी के लिए, या फिर यहाँ इसको इस तरह से लिख सकते हैं he has some hope of recovery. उसके बाद आप देख सकते हैं a little knowledge is a dangerous thing. तो यहाँ पे भी आ, आप समझ सकते हैं कि आ, यहाँ पे एक कॉन्ट्रास्ट में बात की गई है, जैसे कंप्लीट नॉलेज है देन इट्स ओके, बट अगर अ लिटिल नॉलेज है, सम नॉलेज है, थोड़ा ही नॉलेज है, then it's it's not okay, it's a dangerous thing यहाँ पे शो किया गया है। तो अ लिटिल मतलब सम, कुछ पॉजिटिव सेंस में। उसी तरह से a little common sense can bring success to you, मतलब अगर थोड़ा सा हम कॉमन सेंस लगाएंगे तो हम किसी भी काम में सक्सेसफुल हो सकते हैं। उसके बाद हम द लिटिल वाला एग्जाम्पल देखते हैं जिसमें हमने आर्टिकल द का यूज़ किया गया है। अब द लिटिल का मतलब क्या होता है, द लिटिल का मतलब भी थोड़ा ही है, not much, but all of that much, मतलब जितनी भी चीज़, जितना भी अमाउंट के बारे में, जितनी भी क्वांटिटी के बारे में हम बात कर रहे हैं उसका होल का बात कर रहे हैं, पूरे का बात कर रहे हैं, संपूर्ण का बात कर रहे हैं। तो हम यहाँ पे देखते हैं क्या लिखा हुआ है, the little money you are earning shouldn't be wasted, मतलब जितना भी पैसा तुम कमा रहे हो उसे वेस्ट नहीं करना चाहिए। उस पूरे पैसे के बारे में यहाँ पे बात किया गया है, जितने भी पैसे कमा रहे हो भले ही वो कम क्यों ना हो, ओके। उसके बाद आप देखिए I spend the little money I had, okay. यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि जो कुछ भी पैसे मेरे पास थे, जो कुछ भी मनी मेरे पास थे, वो पूरा का पूरा मैंने का क्या कर दिया, खर्च कर दिया। तो यहाँ पे द के सेंस में क्या आ, कहने का मतलब है कि थोड़ा ही बट ऑल ऑफ देम, या फिर but all of that much, okay.
आप यहाँ पे, मैंने यहाँ पे दो पिक्चर्स भी लिए हुए हैं। ये मैंने अ लिटिल के लिए लिया था समझाने के लिए। अ लिटिल जैसे वाटर की बात कर रहे हैं यहाँ पे क्वांटिटी क्वांटिटी के केस में हम वाटर का एग्जाम्पल ले सकते हैं। तो अ लिटिल वाटर अगर यहाँ पे हम देख रहे हैं तो हम बोल सकते हैं कि a glass has has a little water या सम वाटर because आप पिक्चर से भी समझ पा रहे हैं कि उसमें थोड़ा पानी है, ठीक है? और जैसे आप ये वाले देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे एग्जाम्पल लिया हुआ है, ये लगभग आपको एम्प्टी दिख रहा है या फिर हम बोल सकते हैं इसमें कुछ ड्रॉप्स ऑफ वाटर या कुछ ड्रॉप्स ऑफ लिक्विड होगा। तो इस, इसे हम किस वाले सेंटेंस से रिलेट कर सकते हैं? ये वाले से कर सकते हैं, जिसमें हम आर्टिकल नहीं लगाते हैं, सिर्फ लिटिल लिखते हैं। यहाँ पे कह सकते हैं कि द मग या फिर the cup has little water, मतलब uh, कह सकते हैं ऑलमोस्ट नथिंग या हार्डली एनी। ओके, तो यहाँ पे ये हो गया little, a little, the little का यूज़ आपको किस तरह से करना है सेंटेंस में आप ध्यान देंगे। उसके बाद हम देखते हैं यहाँ पे similarly few, a few, the few. अब आपको यहाँ रख, याद रखना है कि आप इसे न्यूमेरिकल सेंस में यूज़ करते हैं। लिटिल का यूज़ क्वांटिटी के सेंस में हो रहा था, यहाँ हम नंबर्स के सेंस में बेसिकली यूज़ करते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है first sentence, I read few books, मतलब मैंने कुछ किताब पढ़ी है लेकिन लगभग ना के बराबर, ज़्यादा नहीं पढ़ी है, शायद ही एक दो। ओके, तो यहाँ पे बिना आर्टिकल का ये मीनिंग निकल रहा है। आप लिटिल वाले से रिलेट कर सकते हैं, मीनिंग लगभग बिल्कुल आप कह सकते हैं कि सिमिलरली आप लिटिल वाले जैसे मैंने समझाया लिटिल, अ लिटिल और द लिटिल, उसी तरह से रिलेट करके आप फ्यू का भी समझ सकते हैं। बस आपको याद रखना है कि किन चीज़ों, कौन से नाउन के साथ आप, आपको इनको यूज़ करना है। Few books are as popular as Gita, मतलब शायद ही कुछ किताबें होंगी जो गीता के इक्वल या गीता के बराबर पॉपुलर होंगी। तो ये था दोनों थोड़ा नेगेटिव सेंस में जा रहा है। उसके बाद थोड़े पॉजिटिव सेंस में क्या आएगा, Mukesh is with me for a few days, मतलब फॉर अ फ्यू मतलब सम डेज यहाँ पे आप बोल सकते हैं कुछ दिन से मुकेश मेरे साथ है, तो ऑब्वियसली कुछ दिन से होगा तब तो हम कह रहे हैं। तो यहाँ पे ये पॉजिटिव सेंस में आ गया। Just a few good books can make a man wise, मतलब कुछ ही, कुछ ऐसी किताबें या कुछ किताबें आप बोल सकते हैं कि एक मैन को, एक पर्सन को वाइस मतलब बुद्धिमान बना सकती हैं। तो यहाँ पे few good books, a few good books के बारे में बात कर रहे हैं, मतलब कुछ बुक्स के बारे में तो बात ज़रूर कर रहे हैं, एक पॉजिटिव सेंस निकल के आ रहा है। द फ्यू स्टूडेंट्स, यहाँ पे आपको सेम वही बात याद रखनी है, नॉट मैनी मतलब ज़्यादा नहीं है, बट ऑल ऑफ देम, जितना भी है उतना पूरा। ओके, जैसे मैं अगर कहूँ he lost the few friends he had, मतलब उसके पास जो थोड़े बहुत भी फ्रेंड्स थे उन सभी को उसने खो दिया, तो सभी को वाला सम, एक संपूर्ण वाला सेंस यहाँ पे आएगा। The few students I have are wise and discipline, मतलब मेरे पास जो थोड़े भी, जो भी थोड़े बहुत फ्रेंड्स हैं सारे के, सॉरी स्टूडेंट्स हैं सारे के सारे बहुत वाइस, इंटेलिजेंट मतलब बुद्धिमान हैं और डिसिप्लिन्ड है। The few years I spend in Darjeeling were not happy, जो भी मैंने थोड़े बहुत साल बिताए दार्जिलिंग में वो अच्छे नहीं थे। ओके, तो इस तरह से आपको ये few, a few, the few ध्यान में रखना है और जैसे ही सेंटेंस में जिस तरह से भी सूटेबल है उस तरह से आपको इसको यूज़ करना है। उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्या है। यहाँ पे अब बहुत ध्यान देने वाली बात है कि कुछ ऐसे सिमिलर वर्ड्स हमको मिल जाते हैं, जैसे late, latter, latest, last, later. लगभग लगभग थोड़े से सिमिलर दिखते हैं और साउंड भी करते हैं और इसमें कंफ्यूजन भी हो सकती है, तो आपको इसको ध्यान से यूज़ करना है। मैं आपको इसको वन बाय वन समझाती हूँ कि इनका क्या मीनिंग है। जैसे कि मैं आपको सबसे पहले लेटर का मीनिंग समझाती हूँ। ओके, यहाँ पे आप ध्यान दें, लेटर। अब आपको इसको इस तरह से याद रखना है कि आप लेटर को फॉर्मर का ऑपोजिट मानेंगे। तो अब ये फॉर्मर क्या होता है, जैसे कि आप दो एंटिटी ले लेते हैं, सपोज ए एंड बी आपने लिया, ठीक है, दो के बारे में बात कर रहे हैं। जब आप फॉर्मर और लैटर दो, मतलब दोनों के बारे में एक साथ बात करें तो आपको दो एंटिटी का एग्जाम्पल लेना पड़ेगा समझने के लिए। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिया है ए और बी, तो ए जो है वो पहले है, पहले आने वाला है, और बी जो है वो बाद में आ रहा है। तो जो पहले आता है उसे हम क्या बोलते हैं, फॉर्मर कहते हैं। जो बाद में आता है उसे हम क्या कहते हैं, लेटर कहते हैं। तो आप ये चीज़ याद रखेंगे, पहले आने वाले को फॉर्मर और बाद में आने वाले को लेटर कहते हैं। जैसे हम यहाँ पे लेटर के एग्जाम्पल में मैंने नहीं, सॉरी, लेटर के एक्सप्लेनेशन में मैंने यहाँ पे क्या लिखा है, अपोजिट ऑफ फॉर्मर। तो फॉर्मर का हम एक कैसे एग्जाम्पल समझ सकते हैं कि Pandit Jawaharlal Nehru was our, obviously हमको पता है फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे, तो वो हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे। मतलब हम कह सकते हैं कि कभी पास्ट में वो हुआ करते थे। तो इस तरह से भी फॉर्मर का यूज किया जाता है। और जब दो को कंपेयर करेंगे तो फॉर्मर और लैटर, फॉर्मर मतलब पहले आने वाला, लैटर मतलब बाद में आने वाला। तो इस तरह से आई होप आपको समझ में आया होगा। उसके बाद आप देखिए, फर्स्ट से मैं स्टार्ट करती हूँ। लेट लिखा हुआ है, लेट मतलब सिंपली लेट, मतलब जब डीले की बात की जा रही है, डिलेड, यू आर लेट, तुम, तुम लेट हो, मतलब तुम देर से आए हो, इस तरह के सेंस में लेट का यूज होता है। उसके बाद आप देखते हैं लास्ट, लास्ट मतलब लास्ट पोजीशन की बात करी जा रही है या रैंक की बात की जा रही है, और सम कभी कभी टाइम के केस में भी लास्ट यूज होता है। तो आप उसको इस तरह से समझ सकते हैं कि लास्ट क्या है, ऑपोजिट ऑफ फर्स्ट है। फर्स्ट और लास्ट आपस में बिल्कुल ऑपोजिट है, कॉन्ट्रास्टिंग है। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कभी कभी हम इसको टाइम के केस में भी यूज करते हैं। जैसे लास्ट को हम क्या बोलेंगे, आखिर या फिर आखिरी, last chance, last year. Okay, तो इस तरह से हम यूज़ कर सकते हैं। जैसे हम कभी कहते हैं ना पिछले साल, पिछले वीक, तो लास्ट ईयर, लास्ट वीक, इस तरह से भी हम यूज़ करते हैं कि जो अभी जस्ट रिसेंट बीता हुआ जो भी ईयर, जो भी वीक है, उसे हम लास्ट ईयर, लास्ट वीक इस तरह से हम कह सकते हैं। उसके बाद लेटर, लेटर मतलब बाद में, किसी भी काम को जैसे अगर डिले करना हो, जैसे मैं कहूँ टॉक टू यू लेटर, यहाँ पे मैंने लिखा है, तो यहाँ पे लेटर का मतलब बाद में, और उसका अपोजिट क्या होता है, अर्लियर, अर्लियर मतलब समय से पहले। ओके, अब आप यहाँ पे देखें, बच गया लेटेस्ट। अब लेटेस्ट मतलब क्या होता है? अर्लीएस्ट का ऑपोजिट होता है, ठीक है। अर्लीएस्ट का, अर्लीएस्ट मतलब सबसे पहले, लेटेस्ट मतलब सबसे बाद में। तो जो सबसे बाद में है वो सबसे नया है, जो सबसे नया है, न्यूएस्ट है, वो क्या है? सबसे लेटेस्ट है, सबसे रीसेंट है, मोस्ट रीसेंट है। तो यहाँ पे जैसे मैंने एग्जाम्पल में लिखा है लेटेस्ट वर्जन, तो आई होप आप समझे होंगे। तो आपको ध्यान देना है कि जो लास्ट है वो जनरली उसका मतलब होता है फाइनल या फिर द एंड, जो एंड होता है, आखिर होता है। और लेटेस्ट का मतलब क्या होता है? मोस्ट रिसेंट, जैसे मैंने बताया। पर कभी-कभी जो लास्ट है वो मोस्ट रिसेंट की जगह यूज़ किया जाता है, ठीक है। कैसे? The week that has just ended, जैसे मैंने अभी बताया था लास्ट वीक या लास्ट ईयर, जो सबसे ज़्यादा अभी रिसेंट में है उसको भी हम कभी-कभी यूसेज के अकॉर्डिंग लास्ट वर्ड यूज़ करते हैं। ओके, तो ये था लेट, लेटर, लेटेस्ट, लास्ट और लेटर के बारे में। उसके बाद हम देखते हैं क्या है एल्डर और ओल्डर। अब इस, इसमें भी कभी-कभी कंफ्यूजन होता है, कभी-कभी हमारे पास ऐसे सेंटेंसेस आ जाते हैं और हमको यहाँ पे फिल करना होता है और हम कंफ्यूज होते हैं कि वहाँ पे हमको एल्डर या एल्डेस्ट फिल करना है या ओल्डर या ओल्डेस्ट फिल करना है। तो आप ध्यान दें, एल्डर और एल्डेस्ट जो वर्ड्स होते हैं वो ब्लड रिलेशन के केस में यूज़ होते हैं, बड़े या छोटे के केस में। मतलब एल्डर आप समझ सकते हो कि यंगर का ऑपोजिट है, एल्डेस्ट यंगेस्ट का ऑपोजिट है। और जो ओल्ड और ओल्डर और ओल्डेस्ट होता है ये एज के केस में यूज़ होता है, एज के केस में यूज़ होता है। मतलब कि आप कह सकते हो कि बोथ पर्सन्स और थिंग के केस में यूज़ होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने तीनों के डिग्री ऑफ कंपैरिजन भी मेंशन किया है। जो ओल्ड होता है इसका कंपैरेटिव डिग्री ओल्डर होता है और ओल्डेस्ट होता है। मतलब एज, एज वाइज जब हम जाएंगे तो कौन सी चीज़ कितनी पुरानी है उस टाइम पे हम ओल्ड, ओल्डर और ओल्डेस्ट बता सकते हैं। पर्सन और थिंग दोनों के लिए यूज़ होता है। जैसे कि आप यहाँ पे देखें ब्लड रिलेशन में हम कैसे यूज़ करते हैं, elder brother, elder sister, eldest son, eldest daughter. और जब हम ओल्ड के बारे में बात करेंगे तो आप देखें oldest tree in the forest, यहाँ पे मैंने पिक्चर से शो किया है। Oldest women in the village, मतलब एज में सबसे ज़्यादा, ठीक है। सीनियर पर्सन के लिए भी यूज़ होता है, बेसिकली सीनियर सिटीजन्स जिन हम, जिनको हम कहते हैं, जो लोग एज में ज़्यादा होता है। जैसे मैंने यहाँ पिक्चर से मेंशन किया है ओल्ड मैन और ओल्ड वुमेन, इनके लिए भी ओल्ड वर्ड यूज़ होता है। उसके बाद आप बोल सकते हैं ओल्ड डेज, पुराने दिन, ओके। यहाँ पे मैंने ये यंगर और एल्डर का एग्जाम्पल समझाने के लिए लिया था। ब्रदर के केस में आप यहाँ पे देख सकते हैं एक यंगर ब्रदर है और एक एल्डर ब्रदर है, ओके। उसके बाद देखते हैं क्या है फार्दर और फर्दर हमको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। फार्दर जो यूज़ होता है वो डिस्टेंस के केस में होता है, दूरी को बताने के लिए यूज़ होता है। और फर्दर मतलब किसी भी चीज़ के बारे में जब हम कोई आगे का स्टेप लेना चाहते हैं, आगे का एक्शन लेना चाहते हैं, और कभी कभी डिस्टेंस वाइज भी जब आगे का जो रास्ता होता है वहाँ पे हम फर्दर यूज़ करेंगे। तो फर्दर का यूज़ जनरली आगे की चीज़ चीज़ें या एडिशनली जो आगे जो होने वाला है उसके बारे में बात करने के लिए यूज़ होता है। और फार्दर का यूज़ हम डिस्टेंस के केस में कहेंगे। फार्दर मतलब फार्दर में यहाँ पे मैंने समझाने के लिए लिखा भी हुआ है कि फार्दर में कौन सा वर्ड आता है, फार वर्ड आता है। फार मतलब दूर। तो आप इस तरह से फिजिकल डिस्टेंस को याद रख सकते हैं। फार्दर मेजरेबल डिस्टेंस के लिए यूज़ होता है, मतलब ऐसा डिस्टेंस जो मेजर किया जा सके। तो आप यहाँ पे ध्यान दे सकते हैं कि फार्दर मतलब एक ग्रेटर फिजिकल डिस्टेंस, मतलब एक दूरी के को बताने के लिए फार्दर यूज़ होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने लिखा हुआ है कि जब एक ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट से ज़्यादा दूर होता है तो वहाँ पे हम फार्दर यूज़ कर सकते हैं, एडजेक्टिव के रूप में कंपैरिजन के लिए यूज़ कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे बता रहा है कि red car is farther away than the blue car, मतलब जो रेड वाला जो कार है वो ब्लू वाले कार से ज़्यादा दूर में है। ओके, उसके बाद आप फर्दर का यूज़ आप यहाँ देख सकते हैं, further to indicate addition, addition बताने के लिए यूज़ होता है। Further is defined as something that is additional, additional मतलब आगे का कुछ बताने के लिए, कुछ एडिशनल बताने के लिए यूज़ होता है, और कभी-कभी डिस्टेंस के लिए भी होता है। एडजेक्टिव के लिए जब यूज़ होता है तो it describes a distance और something that is beyond और एडिशनल। डिस्टेंस के लिए यूज़ जब हो रहा है तो वही चीज़ें आगे की चीज़ों को बता रहा है। बियॉन्ड और एडिशनल मतलब जिस पॉइंट ऑफ टाइम पे अभी हम हैं उससे आगे क्या है वो बताने के लिए हम फर्दर यूज़ करते हैं। It can also refer to something that is greater in degree, मतलब किस डिग्री में या अमाउंट में अगर कोई चीज़ें अभी एट प्रेजेंट से ज़्यादा है तो हम फर्दर का यूज़ करते हैं। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल लिखा है the council gave no further details on the new development. Council ने जो न्यू डेवलपमेंट है उस चीज़ पे काउंसिल ने कोई भी आगे की डिटेल्स या जो आगे की डिटेल्स थी वो उन्होंने नहीं बताई। तो यहाँ पे फर्दर एडजेक्टिव के रूप में इस सेंटेंस में यूज़ हुआ है। उसके बाद हम देखते हैं आगे क्या है। फॉर्मर और लेटर जैसे मैंने आपको समझाया ही था, जैसे यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल लिया हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं when you are comparing two things the first is former and second is latter. Example मैंने दिया है कि George H W Bush and George W Bush both were US president. The latter was the son of former, मतलब ये जो थे जॉर्ज डब्ल्यू बुश, मतलब लैटर मतलब बाद वाला, फॉर्मर मतलब पहले वाला। तो जो जॉर्ज डब्ल्यू बुश थे वो जॉर्ज एच डब्ल्यू बुश के सन थे और दोनों ही यूएस के प्रेसिडेंट थे, यहाँ पे ये बताया गया है। यहाँ पे मैंने एक पिक्चर के थ्रू एक एग्जाम्पल समझाया है। Suppose she is Mary and he is Akash. Mary and Akash both are good friends, दोनों बहुत अच्छे फ्रेंड्स हैं। But the former is but the former is better than the latter in studies. तो अब ये फॉर्मर है बिकॉज ये पहले मैंने इनके बारे में बात की है सेंटेंस में। आप देखेंगे सेंटेंस में पहले किनके बारे में बात की जा रही है उसी हिसाब से पोजीशन इनका डिसाइड होगा, उसी हिसाब से हम डिसाइड करेंगे कि फॉर्मर किसके लिए यूज़ कर रहे हैं और लैटर किसके लिए यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम बता रहे हैं कि जो फॉर्मर है मतलब मैरी है, वो बेटर देन स्टडीज़ है किससे, आकाश से। तो ये हो गया फॉर्मर एंड लैटर। उसके बाद कुछ एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो बाकी है, लगभग मैंने सारा कवर कर लिया है Adjectives में। तो ये जो है आप थोड़ा सा समझे प्रायर और प्रेफर। अब प्रायर भी आता है कंपैरेटिव सेंस में, जो हम पढ़ रहे थे उस दिन लैटिन ओरिजिन के कुछ वर्ड्स थे उसमें मैंने इनको स्किप किया था, तो अभी मैं आपको इसको समझा देती हूँ। प्रायर मतलब पहले, पहले आने वाला, ठीक है। प्रायर मतलब पहले आने वाला या बिफोर इन टाइम। तो प्रायर का यूज़ बिफोर के सेंस में ही होता है, तो प्रायर के साथ टू लगाते हैं, याद रखें। और प्रेफर के साथ भी टू लगाते हैं। किस तरह से सेंटेंस के थ्रू मैं आपको समझाती हूँ। और प्रेफर का मतलब क्या होता है, टू लाइक, टू चूज और want one thing rather than another, मतलब किसी और चीज़ के कंपैरिजन में किसी एक चीज़ को ज़्यादा पसंद करना या लाइक करना। This event took place prior to the first world war, मतलब बता रहे हैं कि ये जो इवेंट है वो फर्स्ट वर्ल्ड वार के पहले हुई थी। तो यहाँ पे प्रायर टू का यूज़ किया हमने, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और प्रेफर का यूज़ कैसे करेंगे, he prefers coffee to tea, मतलब उसे टी से ज़्यादा कॉफ़ी पसंद है, वो कॉफ़ी ज़्यादा प्रेफर करता है टी के कंपैरिजन में। तो यहाँ पे टू यूज़ करेंगे, याद रखें दैन यूज़ नहीं करेंगे, जब भी प्रेफर आएगा तो टू यूज़ करेंगे। और कभी-कभी इस इस तरह से भी यूज़ होता है, coffee is preferable to to tea, मतलब जब जनरली बात करें, किसी एक पर्सन स्पेसिफिक के लाइक्स के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ पे इस तरह से लिख सकते हैं कि coffee is preferable to tea, तो यहाँ पे भी हम टू लिखेंगे, ये आप याद रखें। तो ये था हमारा पूरा Adjectives का पार्ट। और ये मैंने क्वेश्चंस लिए हुए हैं, यहाँ पे कुछ वर्ड्स हैं, इनका आपको कंपैरेटिव डिग्री और सुपरलेटिव डिग्री बताना है। पॉजिटिव डिग्री मैंने यहाँ मेंशन किया हुआ है। और ये है कुछ फिलअप्स, आपको यहाँ पे क्या फिल करना है मैंने ब्रैकेट में मेंशन किया हुआ है। इनमें से आपको बेस्ट सूटेबल क्या होगा ब्लैंक में, तो आप फिल करें और आप मुझे कमेंट में इनके आंसर्स बताएं। तो ये था हमारा पूरा एडजेक्टिव का सेशन, तीन सेशन में हमने कंप्लीट किया। नेक्स्ट में हम देखेंगे वर्ब मीन्स क्रिया। So students subscribe the channel and share the video with your friends, और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Till then keep learning, have a good time and thank you for watching.